हेलो मेरे दोस्तों, मैं हूं Bhaven, Certified financial planner, और आप देख रहे हैं YouTube channel the art of wealth building. So दोस्तों, अक्सर हमसे यही कहा जाता है कि अगर आपकी income कम है तो आपके लिए wealth क्रिएट कर पाना इम्पॉसिबल है। तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि कैसे स्टेप बाय स्टेप आप इस प्रोसेस को फॉलो करके काफी अच्छी wealth क्रिएट कर सकते हैं। तो let us look at this first screenshot. इस स्क्रीनशॉट के अनुसार India या इंडियंस की एवरेज income कितनी है, तो वो है around thirty two thousand rupees. Let us look at this another screenshot. अगर India में आपको टॉप वन परसेंट में आना है तो आपकी नेटवर्थ कितनी होनी चाहिए, तो वो होनी चाहिए one crore forty four lakh rupees. यानी अगर आपके अकाउंट में one crore forty four lakh rupees है तो आप ये कह सकते हो कि भाई मैं टॉप वन परसेंट इंडियन पॉपुलेशन का हिस्सा हूं। एक और स्क्रीनशॉट को देखते हैं। हम कब ये कह सकते हैं कि आपकी सैलरी कितनी होनी चाहिए कि आप ये कह सकते हो कि भाई मैं अमीर हूं, तो इस स्क्रीनशॉट के अनुसार अगर आपकी सैलरी एनुअली ट्वेंटी लाख रुपीस है तो आप ये कह सकते हो कि मैं अमीर हूं। चलिए, तो अब ये स्क्रीनशॉट तो हमने देख लिया है। अब मैं आपको एक और स्क्रीनशॉट के साथ एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे अपनी income बढ़ने के साथ साथ आप अपनी INVESTMENT को बढ़ाकर भी जो है सिक्स पॉइंट फाइव करोड़ रुपीस अक्यूमुलेट कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले देखिए, अगर आपकी income ट्वेंटी फाइव थाउजेंड या थर्टी थाउजेंड रुपीस है तो अब इस चीज को मैं भी मानता हूं कि twenty five, thirty, thirty five thousand rupees की income में से सेव कर पाना आज के डेट में जो हिसाब से महंगाई बढ़ रही है बहुत डिफिकल्ट है। अब मैंने इस टॉपिक के ऊपर रिसर्च करते समय इस वीडियो को बनाने से पहले मैंने कुछ और भी वीडियोस देखे और टू माय सरप्राइज कई सारे लोग एक बात बता रहे हैं कि आप वीकेंड्स में भी काम करो और एक्स्ट्रा income जनरेट करने की कोशिश करो अगर आपको ज्यादा पैसे invest करने हैं और अपनी income को बढ़ाना है तो। अब आप ही मुझे बताइए कि क्या ये एडवाइस प्रैक्टिकल है? हम इंसान हैं, हम मशीन नहीं हैं। अगर हम मंडे टू फ्राइडे काम करते हैं, कुछ लोग तो मंडे टू सैटरडे भी काम करते हैं, और अगर हम उस इंसान से कह दें कि भाई तू मंडे से सैटरडे आठ दस घंटे बारह घंटे काम कर ले और संडे वाले दिन भी ट्यूशंस ले ले या कुछ एक्स्ट्रा income जनरेट करने के लिए कोई पार्ट टाइम काम कर ले, शायद मैं भी ये नहीं कर पाऊंगा। हम थक जाते हैं, हमें हमारी फैमिली को भी टाइम देना होता है, हम पर और भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है, राइट? तो ये प्रैक्टिकल एडवाइस नहीं है। तो इस सिचुएशन में जब आपकी income twenty five thousand, thirty five thousand rupees है तो आपको क्या करना चाहिए? अब ऐसे में क्या होता है ना कि कुछ लोग एक दो हजार रुपए जो बचा लेते हैं महीने का, वो किसी स्टॉक टिप के पीछे भागते हैं। वो अपने किसी दोस्त को पूछ लेंगे कि हम ऐसा कौन सा स्टॉक या म्यूचुअल फंड खरीद ले जो कि डबल हो जाएगा कुछ महीनों में और हमारे पैसे डबल हो जाएंगे। ऐसा मत कीजिए। देखिए, थोड़ा लॉजिक लगाइए। जब आपकी INVESTMENT अमाउंट कम होती है, मान लीजिए आपने दो हजार रुपए का स्टॉक खरीदा, अब अगर वो स्टॉक की कीमत दस गुना में बढ़ गई तो वो दो हजार का बीस हजार हो जाएगा। अब आप ही मुझे बताइए कि बीस हजार रुपए में आजकल क्या होता है। तो ये जो टिप्स है उसके पीछे पहले तो भागना बंद कीजिए। तो इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सोल्यूशन ये है कि जब आपकी income कम होती है, और ज्यादातर केसेस में आपकी income कम कब होती है, जब आप एज में भी यंग होते हो। मान लीजिए आप अपने अर्ली ट्वेंटीज में हैं, आप 27, 28 के हैं, 26 इयर्स के हैं, तब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज कम होती है। और जब आपकी income भी कम होती है तो आप rather than investing in the stocks और द म्यूचुअल फंड और the next best investment scheme, आप अपने आप पे invest कीजिए। जब आपके पास एक हजार, दो हजार रुपए बचते हैं, आप कोई अच्छी किताब खरीदिए जिससे कि आपका नॉलेज बढ़ेगा, वो आप अपने आप में invest कर रहे हो। आप कोई ऐसा कोर्स कीजिए जिस कोर्स को करने की वजह से आप अपनी स्किल सेट डेवलप कर सकते हो, आप जो है अपनी income को बढ़ा सकते हो। Now let us look at this one screenshot जो कि मैंने बनाया है। मान के चलते हैं इस स्क्रीनशॉट के अनुसार कि रणवीर नाम का एक लड़का है जिसकी एज अराउंड थर्टी इयर्स है, वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज अर्न कर रहा है, जिसने अपनी income को बढ़ा के फिफ्टी थाउजेंड रुपीज तक कर दिया है। अब वो कैसे invest करेगा कि वो पंद्रह से बीस सालों में साढ़े छह करोड़ रुपए अक्यूमुलेट कर पाएगा। अब यहां पे उसकी income है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, और जैसे कि हमने अभी समझा कि वो कोशिश करेगा कि वो हर साल अपनी income को टेन परसेंट से बढ़ाए, यानी वो कंटिन्यूसली अपनी स्किल सेट डेवलप करते रहेगा, वो किताबें पढ़ते रहेगा। तो यहां पे पहले बरस में उसकी income रहेगी फिफ्टी थाउजेंड रुपीज और वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का ट्वेंटी फाइव परसेंटेज invest करने की कोशिश करेगा। तो पहले बारह महीनों के अंत में उसके पास अक्यूमुलेट होंगे one lakh sixty thousand rupees. अब नेक्स्ट ईयर उसकी income बढ़ के जो है फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज हो जाएगी और वो twelve thousand five hundred rupees की जगह thirteen thousand seven fifty rupees invest करेगा और उस साल के अंत में उसके पास around three lakh fifty six thousand rupees के आसपास अक्यूमुलेट होने चाहिए। So let me tell you, यहां पे हम ऐसे प्रोडक्ट में invest करने की बात कर रहे हैं जो उसे ट्वेल्व परसेंटेज का रिटर्न देगा लॉन्ग टर्म में, यानी चांसेस है कि इनिशियली जो वैल्यू हम डिस्कस कर रहे हैं वो शायद अक्यूमुलेट ना भी हो क्योंकि मार्केट वॉलेटाइल रहेगा या Investments उसकी ऊपर नीचे होती रहेगी, लेकिन लॉन्ग टर्म में वो ये ट्वेल्व परसेंटेज तक का रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकता है। सो लेट अस अंडरस्टैंड कि अब आगे क्या होगा। अब यहां पे फिफ्थ ईयर में उसकी जो income है वो थर्टी परसेंट से बढ़ेगी और उसी तरीके से जो है वो अपनी income को बढ़ाते जाएगा और फाइनली ट्वेंटी इयर्स बाद जब उसकी एज फोर्टी नाइन इयर्स होगी तब उसके पास अक्यूमुलेट हो चुके होंगे six crore forty six lakh rupees. अब I am sure कि यहां पे जब आप देखोगे ट्वेंटियथ ईयर में रणवीर की जो income है वो बढ़ के five lakh ninety six thousand rupees हो चुकी है और उसका जो महीने का INVESTMENT है वो करीब करीब one lakh forty nine thousand rupees हो चुका है। अब ऐसे में कई लोग कमेंट करेंगे कि फाइव लाख नाइन्टी थाउजेंड या सिक्स लाख रुपीस की जो income है वो आज के तारीख में कौन देता है। लेकिन दोस्तों, हम यहाँ पे कल की बात नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पे ट्वेंटी इयर्स बाद की बात कर रहे हैं। तो आज शायद हमें ये इमेजिन करने में डिफिकल्टी हो रही है कि किसी की income छह लाख रुपए कैसे हो सकती है, किसी की सैलरी छह लाख रुपए कैसे हो सकती है, लेकिन हमारे पास बीस साल का समय भी तो है ना। So let us continue understanding this screenshot further. अब यहाँ पे अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो मैंने प्रेजेंट वैल्यू भी डाला हुआ है, which means कि दो साल बाद सेकेंड ईयर में जब रणवीर की income फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज होगी और इन्फ्लेशन अगर सेवन परसेंटेज से बढ़ता है तो उस फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज की जो परचेजिंग पावर है महँगाई बढ़ने के कारण forty seven thousand six hundred rupees हो चुका होगा। यानी income तो बढ़ रही है लेकिन साथ साथ में महँगाई भी बढ़ रही है, तो परचेजिंग पावर भी करेंसी का कम होते जा रहा है। ठीक वैसे ही अगर हम बीस साल बाद की बात करें तो उसकी income five lakh ninety six thousand rupees तो होगी, लेकिन वो आज के यानी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के one lakh thirty nine thousand के बराबर है। सो अब अगर हम कंपैरिजन करें 2023 में जो रणवीर की income है वो है अराउंड फिफ्टी थाउजेंड, लेकिन वही 20 साल बाद उसकी income है one lakh thirty nine thousand, यानी इफेक्टिवली इन्फ्लेशन को एडजस्ट करने के बाद उसकी income ज्यादा से ज्यादा डबल हुई है, ये डबल से थोड़ी ऊपर हुई है। तो आज अगर कोई कमेंट करेगा कि 596 की income कैसे हो सकती है, तो पॉसिबल हो सकता है। एक और चीज अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो जो उसका पहला एक करोड़ है, रणवीर का पहला एक करोड़ अक्यूमुलेट करने में उसके चौदह बरस निकल गए। अगर आप फोर्टी थर्ड ईयर में देखोगे तो उसके पास अक्यूमुलेट होंगे वन करोड़ एट लाख रुपीस, लेकिन अब कंपाउंडिंग उसके फेवर में काम करना शुरू करेगा। और अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो एक करोड़ का दो करोड़ यानी डबल होने के लिए उसे दोबारा जो है चौदह बरस तक वेट नहीं करना पड़ेगा। वो जो है फोर्टीन्थ ईयर में पहला वन करोड़ बन गया, लेकिन जो दूसरा करोड़ है वो सिक्सटीन्थ ईयर में ही बन गया, यानी दो साल के बाद। अब दो करोड़ को डबल होने के लिए और दो बरस लगेंगे। अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो एटीन्थ ईयर में ये बढ़ के चार करोड़ हो गया और ट्वेंटीएथ ईयर में ये बढ़ के छह करोड़ हो गया। यानी अब अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो कंपाउंडिंग उसके फेवर में काम करना शुरू कर रहा है और उसे दोबारा फोर्टीन ईयर्स तक वेट करने की जरूरत नहीं पड़ रही है। तो this is the beauty of power of compounding. लेकिन होता यह है कि हमें पेशेंस नहीं होते, हमें तो भाई हमारे पैसे जो है दो साल में डबल करने होते हैं। तो दोस्तों ऐसे काम नहीं होता। सो इन शॉर्ट हमें हमारी पहले तो income को बढ़ाने पे फोकस करना है, income बढ़ने के बाद हमें प्लानिंग करके जो है invest करना है हमारी सैलरी का कुछ हिस्सा, और हमें इन्फ्लेशन को भी समझना है, क्योंकि हमने समझा कि कैसे इन्फ्लेशन की वजह से रणबीर की जो है परचेजिंग पावर जो है करेंसी की सैलरी की जो परचेजिंग पावर है वो कम होते जा रही है। ऑल राइट, तो अब मैं आपको बिल्कुल भी ब्रीफ में सेवन पॉइंट्स बताऊँगा जिन पॉइंट्स को आपको फॉलो करना चाहिए अगर आप वेल्दी बनना चाहते हैं तो सबसे पहला पॉइंट है educate yourself about personal finance. आप चाहे एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, चाहे आप एक लॉयर है, चाहे आप एक एक्टर है या जो भी है, आपका प्रोफेशन जो कुछ भी है, एंड ऑफ द डे आप कमा रहे हो। क्यों कमा रहे हो? कि आपको अपना रिटायरमेंट प्लान करना है, आपको अपने गोल्स प्लान करने हैं, बच्चों की एजुकेशन, मैरिज, वेकेशन, तो आपको पैसों को invest तो करना पड़ेगा। तो आप सही से invest कैसे कर पाओगे? आपको अपने आप को Personal Finance के फील्ड में एजुकेट करना ही होगा, वरना क्या होगा, आप किसी रॉन्ग INVESTMENT प्रोडक्ट में invest कर दोगे और पांच छह साल बाद आपको रियलाइज होगा अरे ये तो गलती हो गई, तो समय तो निकल गया और कंपाउंडिंग नीड्स टाइम। तो एजुकेट योरसेल्फ। और हाँ, अगर आप अपना Personal Financial plan बनवाकर वन टू वन कोचिंग लेकर ये समझना चाहते हैं कि कैसे आप अपने फाइनेंशियल गोल्स प्लान कर सकते हैं, जैसे वेकेशन, रिटायरमेंट, घर खरीदना, कार खरीदना, बच्चों की एजुकेशन, तो आप मुझे WhatsApp कर सकते हो आपकी स्क्रीन पर आए हुए नंबर पर। The second point is set financial goals. मैं अक्सर ना मेरे क्लाइंट से भी यही कहता हूं कि पैसा ना पानी की तरह होता है। अगर आप अपने पैसे को राइट डायरेक्शन नहीं दोगे तो पैसा पानी की तरह अपना डायरेक्शन खुद ही बना लेगा। तो जब आपके पास आपका Financial plan होता है, जब आपके मन में आपके फाइनेंशियल गोल्स होते हैं, तो आप जो है ऑटोमेटिकली उन गोल्स को लेकर, क्योंकि आपके पास एक फ्यूचर का विजन होता है कि हाँ भाई रिटायरमेंट के लिए मुझे इतने पैसे चाहिए होंगे और इन पैसों को अचीव करने के लिए मुझे आज से इतने पैसे invest करना जरूरी है। तो जब आपके पास आपके फाइनेंशियल गोल्स होते हैं, जब आपने गोल सेट किया हुआ होता है, तो आप खुद ही जो है ज्यादा डिसिप्लिन्ड हो जाते हो। द थर्ड पॉइंट इज, ये बहुत ही कॉमन पॉइंट है, budget and track your expenses. कई सारे लोगों को जो है बजट ही नहीं होता और वो अपने एक्सपेंसेस को ट्रैक ही नहीं करते। To leak, to stop the leak in your finances, अपने एक्सपेंसेस को ट्रैक कीजिए। आप कहां पे खर्चा कर रहे हो, कहां पे फिजूल का खर्चा हो रहा है, ये समझिए और अपने पैसों को बजट कीजिए। The next point is increase your income. देखिए सिंपल चीज है, अगर आप एक लाख रुपए invest करते हो और उस पर अगर आप टेन परसेंट कमाते हो तो वो दस हजार रुपए बनता है। लेकिन वही अगर आप दस लाख रुपए invest करते हो और रिटर्न सेम रहता है टेन परसेंट, तो दस लाख का टेन परसेंट एक लाख बनता है। तो विच मीन्स कि आप ज्यादा invest कब कर पाओगे? जब आप कंटिन्यूसली अपनी income को बढ़ाने पे फोकस करोगे, अपने नॉलेज को बढ़ाओगे, रीडिंग करोगे, अपनी स्किल सेट को अपग्रेड करोगे। तो सिंपल है, always focus on increasing your income. Next point is save and invest wisely. Saving में और INVESTMENT में फर्क होता है। जब आप अपने पैसों को सेविंग अकाउंट में रखते हो या एफडी में रखते हो तो उसे हम सेविंग कहते हैं। लेकिन INVESTMENT क्या होता है? जब आप इस लिक्विड मनी को एफडी या सेविंग अकाउंट में अपने पैसे ना रखकर आप उन्हें एसेट्स में कन्वर्ट करते हो, जैसे stocks, mutual fund, real estate, gold वगैरह वगैरह, तब आप कह सकते हो कि भाई मैंने मेरे पैसे अब invest किए, मैंने मेरी लिक्विड करेंसी को जो है एसेट में कन्वर्ट किया। Next point is build an emergency fund. कई सारे लोग, हमारे भी कई सारे क्लाइंट्स मैंने देखा है Financial plan बनने से पहले invest तो करते थे, उन्हें पता था कि भाई invest तो करना है, लेकिन होता क्या था कि इमरजेंसी फंड ना होने की वजह से छोटी सी भी कोई प्रॉब्लम आ गई ना तो वो क्या करते थे, म्यूचुअल फंड से बीच में अपने पैसे निकाल लेते थे, या फिर छोटी छोटी बात पे जाके लोन ले लेते थे। अब होता यह था कि लोन लिया तो ईएमआई भरनी है, ईएमआई भरनी है तो INVESTMENT नहीं होगी। तो always have an emergency fund, always avoid unnecessary debt. अगर आप ईएमआई ही भरते रहोगे तो कंपाउंडिंग बैंक के लिए काम कर रहा है, आपके लिए काम नहीं कर रहा। अगर आप इंटरेस्ट देते हो बैंक में तो बैंक वाले फायदे में है, आप फायदे में नहीं हो। तो अगर आपको फायदे में रहना है तो ईएमआई मत भरिए, invest कीजिए। And then last point is be patient and be consistent. Consistency बहुत जरूरी है। अगर आपने एक महीना invest किया और आप तीन महीना invest नहीं करोगे, आपको फर्क नहीं दिखेगा। बी कंसिस्टेंट, अपनी Investments को ऑटोमेट कर दीजिए। मैं मैन्युअली एसआईपी करूंगा, आप एक दो महीने एसआईपी कर लोगे मैन्युअली, तीसरे महीने आप कर ही नहीं पाओगे क्योंकि आपका कोई ना कोई खर्चा आते रहेगा। तो अपनी Investments को ऑटोमेट कर दीजिए। सबसे बेस्ट तरीका है ये वेल्दी बनने का कि आपको पता है भाई ऑटोमेटिकली जो है पैसे अकाउंट से डेबिट हो रहे हैं और INVESTMENT में जा रहे हैं। ये हो गई पहली बात। एंड सेकेंडली बी पेशेंट। मैंने अक्सर देखा है कि लोग मुझे ना WhatsApp करके पूछते हैं कितना रिटर्न मिलेगा। अरे आपको रिटर्न की क्यों परवाह पड़ी है? नो डाउट रिटर्न जरूरी होता है, लेकिन रिटर्न्स विल ऑटोमेटिकली फॉलो। अगर आप डिसिप्लिन मेंटेन करोगे, अगर आप लॉन्ग टर्म का विजन लेकर चलोगे तो रिटर्न्स बनने हैं। मार्केट में लॉन्ग टर्म में रिटर्न्स बने हैं, लेकिन आप शॉर्ट टर्म में रिटर्न की चिंता मत कीजिए, आप डिसिप्लिन को मेंटेन कीजिए। And investment is all about patience. जितना आप धैर्य रखोगे उतना आप ज्यादा वेल्दी बन पाओगे। सो आई एम होपिंग कि ये पॉइंट्स आपके काम आए। आप इस वीडियो को लाइक जरूर करोगे। अगर आपने इस वीडियो को यहां तक देखा है तो थैंक यू सो मच। मुझे पूरा कॉन्फिडेंस है कि आप वेल्दी बनोगे क्योंकि आप इन वीडियोस को देख रहे हो क्योंकि आपको अपना फाइनेंशियल नॉलेज बढ़ाना है। वेरी गुड जॉब। अगेन आप चाहे तो हमारी website theartofwealthbuilding.com पर भी विजिट कर सकते हैं। One to one consultation coaching चाहिए तो प्लीज आपकी स्क्रीन पर आए हुए नंबर पे WhatsApp कर दीजिए। And finally thank you so much, आपने इस वीडियो को एंड तक देखा, आपका कीमती समय आपने इस वीडियो में invest किया। God bless you all.